नमस्ते दोस्तों वेलकम बैक तो आज देखिए मुझे मिल गई है हॉंडा एक्टिवा 5G और मैं आज आप लोग को वही दिखाऊंगी कि आप लोग का बहुत दिन से रिक्वेस्ट आ रहा था सिर्फ करते मा कि विन्टर सेजिन में गारी स्टाट नहीं होती है तो इसको क्या करना चहिए चली फटाफट से वीडिव को स्टाट करते हैं लेकिन किक स्टाट का भी एक टीक्नीक होता है जैसे कि हाफ स्टैन में है तो यह दब पूरा प्ले नहीं हो रहा है तो इसलिए यह स्टार्ट भी नहीं हो रहा है तो इसलिए हम इसको क्या करेंगे फुल स्टैन में कर लेंगे लेकिन फुल स्टैन करने के बावजूद यह ठीक से स्टार्ट नहीं होगा कभी कबर नहीं तो देखिए पैर को मैंने किस तरह से रखा है इस तरह से ठीक है इस तरह से रखके जस्ट गयाँ है तो इसनी किक्स्टार्ट का भी एक टेक्नीक होता है हर गारी का अलग-अलग होता है बट एकिवा है इसमें इस तरह से करने से अराम से हो जाता है ठीक है जस्टे से करना है और नीचे करना है और कुछ नहिंगे सी दिए और अब सक कि इससार्ट कर दिये हैं अब समुझ । कुछ है नहीं करना कुछ है इस्को टार ज़र काना है रगभी लिए हैं इसका हैंडल जो है वहात loudly मैं नहीं पक रहे हैं acceleration मैंने नहीं दिए है कुछ भी नहीं किए बस start मैंने कर दिए है तो किक से आपको ऑसको करना है और अगर किकस्टार्ट नहीं होता है तो आपको यह जो चौक है यहां पर आपको दिख रहे हैं यह चौक को ऊपर के बाद करणा है तो इसके बाद बद करों कि देखे दोस्तों एक्ट्वल में होता क्या है कि winter season में ऐसे ही ठंडा रहता है और फिर सारी रात यह जब गारी कहीं पर नहीं चलती है तो यह इंजिन जो है ना इसका पूरा ठंडा पर जाता है इसलिए इसको थोरा सा गरम करने की जरूरत है तो इसलिए आप इस तरह से देंगे तो गारी अलाम से गरभी को जाएगी और उसके बात अब सागतuireंगे तो अराम से स्टार्ट हो जाता है गारी को ज़र निकली आपने इसमें बैच जाके और अपने इसको सब्सक्राइब इसको आप करने हैं कि अज के लिए इतना ही था आई हो कि आप लोगों को समझ आई होगी कि विंटर सिजिन में आपको गारी को किस तरह से स्टार्ट करना है तो अगर वीडियो अच्के लगी तो जरू लाइक कीजिए और प्लीज सब्सक्राइब चैनल आज के लिए इतना ही टाट अब आप एंट एक है वाई